अगर आप दबंग या प्रशासन की अनसुनवाई से परेशान हैं तो आइए इण्डियन वेटरन आर्गनाईजेशन के पास। देश सेवा व लोक सेवा के लिए रिटायर्ड फौजियों ने बनाया इण्डियन वेटरन आर्गनाईजेशन। अगर आपको कोई परेशान करता है या फिर बार बार शिकायत करने के बाद भी प्रशासन या शासन आपकी सुनवाई नहीं करता तो आप घबराइए नहीं, आप अपनी बात इण्डियन वेटरन आर्गनाईजेशन के पास जाकर कह सकते हैं। ये संगठन रिटायर्ड फौजियों ने बनाया है। ये संगठन परेशान लोगों की मदद के साथ देश सेवा के कार्य भी करेगा। इसके साथ ही शासन व प्रशासन तक अपनी बात पहुंचाने में मदद करके उचित कार्रवाई संगठन के सदस्यों के द्वारा करवाई जाएगी। संगठन का राजनीति से कोई लेना देना नहीं है। संगठन का सदस्यता ग्रहण समारोह आज हुआ।
मेजर ऑनरेरी लेफ्टिनेंट चंद्र प्रकाश शर्मा आप सभी का स्वागत करता हूं। यह जो संस्था है, संगठन है, ये हमारा दिल्ली से शुरू हुआ। वेटरन जोगेंद्र सिंह साहब सेंगर ने इसको शुरू किया था। इसका मकसद है हमारे जितने भी वेटरन्स हैं, एक्स सर्विसमैन हैं, आर्मी, एयरफोर्स, नेवी, तीनों के लिए कोई भी उनके अंदर में कष्ट आता है तो हम उसको दूर करने की कोशिश करते हैं। अगर उनको रीसेटलमेंट नहीं मिलता है तो रीसेटलमेंट कराने की कोशिश करते हैं और उनके परिवार के साथ परिवार के बच्चों के लिए वेलफेयर का काम करते हैं, और जिससे कि देश सेवा करके आए और आज भी हम वैसा ही काम करें, यही सभी को प्रोत्साहन देते हैं। और अपने सिविलियन हो चाहे समाज के हों, सबको ट्रेनिंग दे के हम फौज में, आर्मी में, नेवी में, एयरफोर्स में ज्वाइन कराने की कोशिश करते हैं। और यही हमारी संस्था का मकसद है। और नेशन फर्स्ट है, और नेशन जब हमारा राष्ट्र रहता है तभी सब कुछ होता है। आप देखते हो जहाँ राष्ट्र नहीं होता है, जब तक सेना मजबूत नहीं होती है तो यूक्रेन का जैसा हाल होता है। एक करोड़पति एक पानी के एक गिलास पानी के लिए भी ये तरस जाता है। इसलिए अगर देश है, देश कब है? जब हमारा सेना मजबूत है और हम लोग देश की सेना का, अपने उनके बच्चों का जो रिटायर आए उनकी देखभाल करने के लिए ये संगठन है। जय हिंद, जय भारत।
यह संगठन कहाँ कहाँ पर काम करेगा?
ये संगठन हर जगह पूरे देश में फैला हुआ है, ऑल इंडिया में है। यहाँ का shivpuri के एक जिला अध्यक्ष होंगे, उपाध्यक्ष होंगे, कोषाध्यक्ष होंगे, सचिव होंगे और लीगल एडवाइजर एक डिस्ट्रिक्ट में होंगे जो वकील होगा, तो हमको जो फ्री सेवा देगा उन्हीं का हम संगठन में उनको जोड़ेंगे। और पूछिए,
यह संगठन किन पार्टी के संबंधित काम करेगा?
कोई पार्टी का संगठन नहीं है, ये नॉन पॉलिटिकल है, ये किसी से संबंधित नहीं है। सिर्फ हम ह्यूमैनिटी की सेवा करेंगे, देश सेवा करेंगे। No, there is no caste, no creed, no religion, no politics.